Hello friends, I am Nisha Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। आज मैं निशा की रसोई में बनाने जा रही हूँ चॉकलेट बॉल्स। ये घर के इंग्रेडिएंट्स से ही हम बनाना बताएँगे और कोई बता नहीं सकता खाकर कि ये किस चीज़ से बना है। सबको लगेगा कि ये चॉकलेट है। तो आप रक्षाबंधन आ रहा है तो आप बनाकर किसी को भी गिफ्ट कर सकती है। बहुत ही सस्ती और घर पे आराम से ये चॉकलेट बनाइए और बहुत ही टेस्टी बनेगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक यहाँ पे कढ़ाई ले ली है, उसमें एक चम्मच ये देसी घी डाला है, आधा चम्मच और देसी घी और हम डालेंगे। ये फ्रिज में रखा हुआ घी था इसलिए ये थोड़ा सा जमा हुआ है। तो यहाँ पे हम डालेंगे तो ये पिघल जाएगा और आराम से निकल जाएगा। तो ये कढ़ाई गर्म हो रही है तो ये निकल जाएगा। तो घी गर्म करने के बाद देखिए यहाँ पे हमने घी डाल लिया है। तो अब घी गर्म हो गया है। अब यहाँ पे एक कटोरी हम मैदा डालेंगे। हाँ फ्रेंड्स, मैदा से बनाएँगे ये मिठाई, ये इतनी टेस्टी बनेगी कि किसी को पता नहीं चलेगा कि ये चॉकलेट है कि क्या है। सबको स्वाद चॉकलेट वाला ही आएगा, टेस्ट भी और टेक्सचर भी। तो इस तरह से इसको हमको भूनना है, बस इसका कच्चापन दूर होने तक। फिर यहाँ पे एक बॉल ले लेना है, कोई भी आप ले लीजिए पतीला या फ्राईदान। उसमें आधा कटोरी हमने इसमें पानी डाल दिया है। इसकी हम चाशनी तैयार करेंगे। एक कटोरी जिससे हमने मैदा लिया था उससे हमने चीनी डाल लिया है। इसकी चाशनी बनानी है बस एक तार जैसी। तो हम मैदा हमारा भुनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ये हमारी चाशनी भी रेडी हो गई है। आप देख लीजिए यहाँ पे झाग सा आने लगा है। तो यहाँ पे हमें दो तार की चाशनी नहीं बनानी है फ्रेंड्स, बस एक तार की जैसे हाथ में चिपकने सा लगे, एक तार सा हल्का सा आने लगे, बस ऐसी चाशनी बनानी है हमको। आपको हम चेक कराते हैं कि कैसी चाशनी दिखेगी ये। आप हाथ पे टच करके इस तरह से देखिएगा, ये एक तार बनना है हल्का हल्का सा, बस इस तरह से हमें चाशनी बिल्कुल रेडी करनी है। अब गैस का फ्लेम यहाँ बंद कर देंगे, हमारी चाशनी रेडी हो गई है। अब एक हम बाउल लेंगे, उसमें हमने एक एक कटोरी जो मैदा भुना हुआ था, मैदा इतना भूनना है फ्रेंड्स कि जिसका कच्चापन निकल जाए, कच्चापन निकालना ज़रूरी है। तो बस यहाँ पे ये हमने दो चम्मच, ढाई चम्मच कोको पाउडर डाला है, कोको पाउडर। तो आपके पास ये है तो ज़रूर डालिएगा, नहीं तो यहाँ पे बच्चों का बॉर्नवीटा, हॉर्लिक्स कुछ भी आता है तो वो चॉकलेट फॉर्म में, तो उसे आप मिक्सर में ग्राइंड करके डाल सकते हैं। और यहाँ हमने एक चम्मच विन वो वनीला एसेंस डाला है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा। और दो चम्मच यहाँ पे हम मिल्क पाउडर डालेंगे। मिल्क पाउडर से कोई भी चॉकलेट या मिठाई उसका टेस्ट और टेक्सचर बहुत अच्छा आता है और टेस्ट बढ़ जाता है। और यहाँ पे हमने नारियल का बुरादा लिया है दो चम्मच और काजू और बादाम को कट कर लिया है। तो ये डालने से जैसे चॉकलेट में नट्स पड़े होते हैं उस तरह ही से टेस्ट आएगा, बहुत अच्छा लगेगा।
आप ज़रूर फ्रेंड्स बनाइएगा तो आपको पता चलेगा कि ये कितना टेस्टी बनता है। ये जो चॉकलेट बना के रेडी होगा, बहुत ही सस्ते में आप बना सकते हो। बच्चे भी खुश हो जाएंगे, आप जिसे दोगे तो वो भी खा के खुश हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमने चाशनी हल्की ठंडी हो गई है, अब इसे डाल के हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड्स। तो जो चाशनी का मेजरमेंट बताया है बिल्कुल परफेक्ट है, इसलिए मैंने सारी चाशनी इसमें डाल दी है। अब इसे हम किसी भी चम्मच या फोक के सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि कोई लम्स ना रह जाए। बस इसको मिक्स करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारा ये बैटर बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गया है। आप यहाँ पे टेस्ट करके भी देख सकते हैं, इतना टेस्टी बना होगा ना। अब इसको थोड़ी देर छोड़ने के बाद ये इस तरह से थोड़ा सा ड्राई हो गया है। अब हाथ में देसी घी लगाएंगे और इसकी छोटे-छोटे से बॉल्स बना लेंगे। आप किसी भी शेप में बना सकते हैं फ्रेंड्स। हम इसको गोल बॉल्स में बनाएंगे और एक हाथ से हम बना के दिखा रहे हैं क्योंकि एक हाथ से हमने कैमरा पकड़ा हुआ है। तो आप इस तरह लड्डू के शेप में इसको अच्छे से दोनों हाथ से बना सकते हैं। हम इस तरह से थाली पे हल्का सा घी लगा लिए हैं और इस तरह से रोल करेंगे। आप इसको शेप कोई भी दे सकते हैं, शेप आपके ऊपर डिपेंड है। मैंने यहाँ पे जैसे गोल चॉकलेट मिलती है, देखने में भी अच्छी लगती है, बच्चे भी खुश हो जाएंगे। और रक्षाबंधन पे ये बहुत अच्छा गिफ्ट है, आप बच्चों को बना के दीजिए, किसी भी बॉक्स में पैक कर दीजिएगा तो बच्चे भी खुश कि हाँ मुझे चॉकलेट मिली है। तो बस इस तरह से हमने नारियल के बुरादे में इसे अच्छे से कोट कर दिया है। आप यहाँ पे कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं या उसके बिना भी आप इसे रेडी कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है ड्राई फ्रूट्स का। और देखिए ये रोल गोल हो गया है, जो हमने चॉकलेट को लड्डू के जैसे गोल किया है। बस इस तरह से सारे बॉल्स हम तैयार कर लेंगे। और इतना टेस्टी है कि आपको देखने में लगेगा नहीं कि, कि क्या है ये, मतलब आपको टेस्ट इतना पसंद आएगा कि आप इसे बार-बार बना के खाना पसंद करेंगे। तो देखिए फटाफट मैंने सारे बॉल्स तैयार कर लिए हैं। यहाँ पे आप ड्राई फ्रूट्स जो भी आपके पास है, काजू बादाम किसी चीज़ से भी, या चेरी से, बच्चों को चेरी पसंद आती है तो मैंने यहाँ पे चेरी से इसे डेकोरेट किया है। अगर आपके पास चेरी है तो चेरी से डेकोरेट कीजिए, ना तो इस तरह रखिए, या फिर कोई भी ड्राई फ्रूट्स आप इस पर लगा सकते हैं। तो देखने में लुक अच्छा आएगा और बच्चे भी पसंद करेंगे इसे। तो आपको ये रेसिपी हमारी अच्छी लगे फ्रेंड्स, अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और वीडियो को अपनी फ्रेंड्स फैमिली में भी शेयर करें फ्रेंड्स। फ्रेंड्स इस जगह पे हमें आपको आपकी सबका सपोर्ट चाहिए, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए मेरे चैनल को आगे बढ़ने के लिए। आप सब मुझे कमेंट करके जब मेरे रेसिपी की तारीफ़ करते हैं या फिर जो कमियां हैं वो बताएंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करें और मेरे वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें friends. Thanks for watching this video.